जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा। मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? स्वागत कर रही हूं आपका फिर से साप्ताहिक राशिफल में। 17 जून से लेकर के 23 जून कैसा जाएगा आपके लिए, क्या-क्या घटनाएं इस समय के आसपास आपके साथ होंगी, यही सब आज जानेंगे डिटेल में। So let's get started. जीवन बहुत ही अनिश्चित है, हर समय एक शंका, एक डर बना रहता है, न जाने आने वाला कल हमारे लिए क्या लेकर के आएगा। इसीलिए मैं हर सप्ताह, हर वीक आती हूँ ताकि आपका राशिफल आपको बता सकूं और उसके माध्यम से आपको गाइड कर सकूं कि आने वाला समय ऐसा है। कोई बुरी घटना दिखाई देती है मुझे अपने इंट्यूशन के बेसिस पे तो वो भी आपके साथ शेयर करती हूँ, लेकिन उसमें घबराने की कोई जरूरत नहीं है। आप अपनी will power से सतर्क होकर के सावधानी से उसको अवॉइड कर सकते हैं, एटलीस्ट उसको कम तो जरूर कर सकते हैं। और अगर समय आपको पता चलता है कि अच्छा है, ऐसी स्थिति में उसका भरपूर लाभ उठा सकते हैं, सही निर्णय अपने जीवन के ले सकते हैं। इसीलिए राशिफल मैं आपको बताती हूँ। ये राशिफल बहुत विशेष है, किसी भी अन्य चैनल पर आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि मात्र ज्योतिष की गणनाओं पर मैं नहीं बता रही हूँ। मैं आपको बता रही हूँ जो भी इंट्यूशन मुझे प्राप्त होती है, भगवान से जो भी कृपा मुझे मिलती है, उसके माध्यम से मैं आपसे कनेक्ट होती हूँ, अपने सभी सब्सक्राइबर्स से कनेक्ट होती हूँ और उसके माध्यम से मैं आपको बताती हूँ। और आप ही लोग बताते हो गुरु माँ आपकी बातें बताई हुई हंड्रेड परसेंट मैच करती है, कई बार तो एक हजार परसेंट मैच करती हैं। कई बार हो सकता है क्योंकि एनर्जी की रीडिंग कर रही हूं मैं, तो हो सकता है एक दो दिन आगे पीछे वो घटना आपके साथ या तो होकर के चुकी है या होने वाली है, लेकिन फिर भी उसको कंसिडरेशन में लेकर के हम चलेंगे। हमारे लिए ज्योतिष जो है वो कमाने की विद्या नहीं है, सेवा की विद्या है, और उसी को बताने के लिए हम यूट्यूब में आपके साथ शेयर भी करते रहते हैं। हर गुरुवार सिद्ध दरबार लगाया जाता है जो बिल्कुल निशुल्क है। आपकी जन्म कुंडली देखना, जन्म कुंडली नहीं है तो आपके चेहरा को देख करके आपकी जन्म कुंडली बनाना, आपके फल को मंत्र सिद्ध करना, नारियल मंत्र सिद्ध करना और आपको आपकी जन्म कुंडली प्रदान करना और जो भी गाइडेंस हमें मिलती है आपको देना, ये सारी ही चीजें हम सिद्ध दरबार में करते हैं। नई दिल्ली में वेस्ट पटेल नगर में ये लगाया जाता है, लेकिन थोड़ी सी अड़चन, देखो कोई भी अच्छा काम करोगे थोड़ी अड़चन तो आएगी। तो जो भी धर्म विरोधी है या हमारे आसपास के जो पड़ोसी हैं उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम होने लगा है, क्योंकि बहुत लोग आ रहे हैं, बहुत लोगों को फायदा हो रहा है, तो एक से दूसरे को पता चलता है तो बहुत लोग आ रहे हैं। तो ऐसे में अभी व्यवस्था नहीं हो पा रही है, जगह जो हमारे पास थी वो छोटी पड़ती जा रही है, तो उसके कारण हम सभी लोगों से नहीं मिल पा रहे हैं। हमने तो प्रार्थना भगवान के चरणों में लगा दी है, आप लोगों के साथ भी ये परेशानी शेयर करते रहते हैं। किसी के पास भी दिल्ली के आसपास या पटेल नगर के आसपास कोई व्यवस्था बने तो अवश्य हमें बताएं, जहां हम कम से कम 500-600 लोगों से मिल सकें, उनको आशीर्वाद प्रदान कर सकें, उनकी जन्म कुंडली देख सकें और केवल थर्सडे ही नहीं हर दिन आप लोगों से मुलाकात कर सकें। तो ऐसी प्रार्थना भगवान के चरणों में लगा चुके हैं और हमें पूरा विश्वास है किसी न किसी भक्त द्वारा शीघ्र ही वो व्यवस्था की जाएगी। तब तक के लिए एक छोटा सा सिस्टम रखा है, जो स्क्रीन पर आपके नंबर्स आ रहे हैं उस पर आपने कॉल करना है और कॉल करके अपना टोकन नंबर ले लेना है वेडनेसडे को। बाकी के दिन जो फोन है वो स्विच ऑफ रहेगा, क्योंकि फिर आप बार बार उस पर फोन करके तंग करते हो। तो 4 से 6 शाम के समय ये नंबर ओपन रहेगा जिसमें टोकन आपको वितरित किए जाएंगे। टोकन हमारे पास अभी बहुत लिमिटेड है, मात्र 50 लोगों से हर गुरुवार हमें मिलने की यहाँ पर अनुमति मिली है। इससे ज्यादा लोग आते हैं तो दूसरों को परेशानी होती है, जो हम नहीं चाहते हैं। तो उस पर कॉल करें। अगर टोकन आपका इस वेडनेसडे नहीं आता है तो घर से कृपया ना निकलें। हम भी नहीं चाहते आप धूप में गर्मी में परेशान हो, क्योंकि अभी हमारे पास आपके ठहरने की, आपके रुकने की, आपके खान पान की बिल्कुल भी व्यवस्था नहीं है। जैसे होगी हम आपको इन्फॉर्म करेंगे यूट्यूब के ही माध्यम से और आपसे जल्दी ही मुलाकात भी करेंगे। जो लोग बाहर रहते हैं तो वो भी घबराए नहीं, बहुत सारे भक्तों से बातचीत चल रही है, जल्दी ही हमारा आपके शहर में आना होगा और वहां आपसे मुलाकात करेंगे। ज्यादा समय ना लेते हुए चलिए आज का राशिफल प्रारंभ करते हैं। मेष राशि वालों, चलिए जानते हैं ये हफ्ता आपके लिए क्या लेकर के आएगा। इस हफ्ते में आप अपनी फैमिली के साथ कोई अच्छा समय स्पेंड कर सकते हैं, अपनी फैमिली के साथ और करीब हो सकते हैं और अच्छा समय एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन साथ साथ मुझे दिखाई दे रहा है कि कुछ लोग जो हैं वो आपसे बहुत ही जेलस हैं, या आपके आसपास के पड़ोसी हो सकते हैं या रिश्तेदार हो सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कहीं आपको जाना पड़े और वहां जाके आपकी फैमिली का बॉन्डिंग देख करके या आपस में आपके अंडरस्टैंडिंग या आपकी खुशी देख करके कुछ लोग आपसे जलने लगे और उसके कारण मैं आपको सावधान करना चाहूंगी, वो आपको बैक स्टैबिंग कर सकते हैं, यानी आपसे कोई बात पूछ करके वो दूसरों को आपकी बातें बता सकते हैं या फिर दूसरों को आपके खिलाफ भड़काने का प्रयास कर सकते हैं। तो उस तरह की चीजें थोड़ी दिखाई दे रही हैं, तो वहां अपना थोड़ा ख्याल रखेंगे। अगर घर में कोई खुशी भी आती है इस हफ्ते कोशिश करिए कि बहुत ज्यादा लोगों को आप उसे ना बताएं, क्योंकि बहुत से ऐसे छुपे हुए शत्रु हैं आपके या बहुत ज्यादा जेलस पीपल आपके आसपास इकट्ठे हो गए हैं जो आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे और आपकी खुशखबरी से और ज्यादा जेलस होंगे। तो वहां थोड़ा ख्याल रखेंगे और इस हफ्ते अपने और अपने बच्चों की नजर उतार के रखेंगे ताकि किसी तरह की दिक्कत आपके ऊपर ना आए। कुछ लोग इस हफ्ते में जॉब चेंज करने का सोच सकते हैं, लेकिन आपको जैसे कोई मौका नहीं मिलेगा। आपका वर्क कल्चर जो है, आपके कोलीग्स जो है, हो सकता है बहुत ज्यादा आपका टॉक्सिक कल्चर हो जाए आपकी ऑर्गेनाइजेशन में, आपकी कंपनी में, या आपका मतभेद जो है वो लोगों के साथ बढ़ जाए, तो आपका मन करेगा जैसे यहाँ से छोड़ के चले जाए, लेकिन अभी आपको कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी। तो अगर ऐसा मन में आता है, ऐसा गुस्सा लगता है, तो अभी बिल्कुल भी छोड़ेंगे नहीं जॉब को, इसी जॉब को कंटिन्यू करेंगे क्योंकि आगे हालात आपके ठीक हो जाएंगे। धन की दृष्टि से बात करें तो धन की दृष्टि से अच्छा बना हुआ है। कोई अच्छा काम करना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इस हफ्ते में बिल्कुल कर सकते हैं, वहां कोई दिक्कत आपके लिए नहीं है।
जिन भी लोगों का तेल से संबंधित कोई काम है, हेयर ऑयल ऑयल से संबंधित कोई काम है, बालों से संबंधित कोई काम है, तो उन लोगों को इस हफ्ते में जरूर लाभ की प्राप्ति होगी। कोई अच्छा ऑर्डर भी आपको इस समय में मिल सकता है। कुछ लोगों के लिए एक एक्स्ट्रा इनकम का मौका भी इस हफ्ते में बन सकता है, जहां आपको बहुत ज्यादा कुछ नहीं करना है, आपको रिलैक्स ही रहना है और वो चीजें आपके लिए बन रही हैं। लेकिन गेम वगैरह की चीजों में इन्वेस्ट नहीं करेंगे, वहां लाभ की प्राप्ति नहीं होगी। सिद्ध दरबार में बहुत सारे चमत्कार होते हैं। भगवान शनिदेव की कृपा से एक और भक्त के साथ चमत्कार हुआ। चलिए जानते हैं उनकी कहानी, फिर आगे आपका राशिफल बताते रहेंगे।
जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा। मैं गुरु माँ से तीन चार महीने पहले मिला था। उस टाइम मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम थी, मुझे कोई भी रास्ता नहीं दिख रहा था उस टाइम। मैंने वीडियो देखा था गुरु माँ का, फिर मैं यहाँ पे आया और यहाँ फ्री सेवा है सब कुछ, बस कुछ ऐसे उपाय बताते गुरु माँ जिससे सारे दुख दूर होते हैं। मुझे हंड्रेड परसेंट उसमें आराम मिला है। मेरा मुझे कोई रास्ता नहीं दिख रहा था कि मैं क्या करूँ क्या ना करूँ। मेरा बहुत बड़ा बिजनेस था जिसमें बहुत ज़्यादा लॉस हुआ था और हद से ज़्यादा परेशानी थी हमारे को। एक दो बार जब मैं गुरु माँ से मिला था तो मेरे आंसू ही नहीं रुक रहे थे, बट अब जब भी गुरु माँ से मिलता हूँ तो बस हमारी हंसी नहीं रुकती है। एक तरह से मैं बहुत खुश हूँ, अंदर से भी और वैसे भी। हमारा बिजनेस भी दोबारा स्टार्ट हो गया है। जो हमें पैसे की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी वो भी हमें ठीक है। मैं गुरु माँ को बहुत बहुत सत सत नमन करता हूँ। जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा।
होगी। जो लोग भी आर्टिस्ट हैं तो उनको कोई इवेंट मिल सकता है जहां आपको जाने के लिए और अच्छा पैसा भी मिल जाए। अगर आपकी किसी मित्र से बहुत लंबे समय से कोई अनबन चल रही थी, लड़ाई झगड़ा चल रहा था, तो इस हफ्ते में आपकी आपस में रीयूनाइट हो सकते हैं, अच्छी वार्तालाप हो सकती है, अच्छी बातें हो सकती हैं। तो एक कहीं ना कहीं किसी तीसरे व्यक्ति के थ्रू, मतलब आपसे नहीं हो रहा है, किसी तीसरे व्यक्ति के थ्रू वो आप दोनों को मिलाया जा रहा है और वापस से प्रॉब्लम जो है उसे छांटी जा रही है, ऐसा काफी लोगों के लिए दिखाई दे रहा है। इस समय में टीचर्स के लिए एक अच्छा समय है। अगर आप अपनी एजुकेशन को बढ़ाना चाहते हैं या कहीं और अप्लाई करना चाहते हैं या गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या उस दिशा में काम करना चाहते हैं, तो उनके लिए बहुत अच्छा समय ये दिखाई दे रहा है। इस समय में फैमिली में तो आपकी काफी हैप्पीनेस होगा, खुशियां आएंगी। um, कुछ लोग जो है वो अपने बच्चों के साथ अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे तो आपको मन में एक सुकून सा बना रहेगा। घर में अगर आपको कोई पेट है या बहुत छोटा कोई बच्चा है तो उसको कुछ घरों में दिखाई दे रहा है, उनकी तबीयत थोड़ी खराब हो सकती है, लूज मोशंस वगैरह हो सकते हैं, उसके पेट में दर्द रह सकता है, रात को सोने में दिक्कत हो सकती है, ऐसा कुछ लोगों के लिए दिखाई दे रहा है। लव रिलेशनशिप की बात करें तो आपका love and relationship next level पे जा सकता है, अच्छा हो सकता है। आप लोग बातचीत शुरू कर सकते हैं अपने मैरिज की, अगर मैरिज को कंसिडर कर रहे हैं तो, या सिर्फ अगर सिंपल आपका क्रश है, एक दूसरे को पसंद करते हैं तो आपको आप सामने वाले को अपनी फीलिंग्स बता सकते हैं, वो आपको फीलिंग्स बता सकते हैं, तो वो कहीं ना कहीं कुछ अच्छे संबंध बनते हुए दोनों के दिखाई दे रहे हैं।
इस समय में आपकी माता जो है वो थोड़ी कंजूस होती दिखाई दे रही है। अगर आपको उनसे कोई पॉकेट मनी मांगना है, कोई पैसे मांगने हैं, तो हो सकता है आपको वो ना मिले, क्योंकि आपकी माता काफी कंजूस इस समय में हो जाएंगी। हेल्थ की बात करें तो आप खुशहाल बने रहेंगे, एक्टिव बने रहेंगे, एनर्जी काफी रहेगा। हेल्थ की वाइज तो ऐसी कोई ज्यादा दिक्कत नहीं दिखाई दे रही है, बस थोड़ा सा मुझे वो दिख रहा है आपके आसपास के लोग जो आपसे जल रहे हैं उसको लेकर के आप थोड़े परेशान हो सकते हैं। ये हफ्ता आप सबके लिए बहुत सुखद जाए। भगवान आपके सारे कष्टों को हरे, जो भी समस्या आ रही है उसे दूर करें। आपके लिए बहुत सारा आशीर्वाद दे रही हूँ। जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण।